सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो है instagram यूज़ कर रहे हैं, instagram में जब भी आप लॉगिन करते हैं, लॉगिन करते टाइम आपको नंबर अपना डालना पड़ता है और आपके नंबर पर एक कोड रिसीव होता है, आपको सिक्स डिजिट कोड। अगर आपको सिक्स डिजिट कोड जो है रिसीव नहीं हो पा रहा है आपके नंबर पर, आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रखी पड़ रही है, तो ऐसे में आपको क्या करना है जिससे आपका आपका जो है सिक्स डिजिट कोड जो है वो आपको रिसीव हो जाए, उसके लिए आपको सिंपल सा काम करना होगा। उसके लिए आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, उनको फॉलो करेंगे तो आपको जो सिक्स डिजिट कोड था वो रिसीव नहीं हो रहा है वो रिसीव हो जाएगा। तो उसके लिए आपको सिंपल सा काम कर लेना गाइज। सबसे पहले तो आपको जो है अपना नेटवर्क्स वगैरह चेक कर लेने हैं। अगर आपके मोबाइल में टावर्स वगैरह नहीं आ रहे आपकी सिम में तो आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो उसके लिए आप सिंपल सा काम करिएगा, एयरप्लेन मोड जो होता है उसको सबसे पहले अनेबल करिएगा, देन उसके बाद जो है बंद कर दीजिएगा। इससे आपके नेटवर्क्स वगैरह जो है रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और आपकी अगर ये प्रॉब्लम होगी नेटवर्क से रिलेटेड तो वो सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना होगा गाइज। देन उसके बाद आपको जो है अपनी सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, ऐप्स पर आना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर आना है। यहाँ सर्च बार में आपको instagram को सर्च कर लेना है। instagram को सर्च करने के बाद ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। देन उसके बाद नीचे आपको देखने को मिलेगा क्लियर डेटा, इसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। क्लियर ऑल डेटा करने के बाद जो है बैक आ जाइए और यहाँ पर आपको ऐप परमिशंस देखने को मिल रहा है, इस ऐप परमिशंस वाले ऑप्शन को ओके करिए। देन यहाँ पर जितनी भी परमिशंस आपको देखने को मिल रही हैं उनको यहाँ से अनेबल कर दीजिए। फ़ोन, ये सभी परमिशंस आपको अनेबल कर देनी है। अलाउ, अलाउ के अंदर आपको देख लेना है सभी परमिशंस अलाउ हैं, नॉट अलाउ के अंदर नो परमिशन डिनाइड आएगा। तो यहाँ से ये होने के बाद जो है डायरेक्टली बैक आ जाइए। अब बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है मैसेज। ये जो आपकी इनबिल्ड होती है मैसेज एप्लीकेशन, यहाँ पर इसको सर्च कर लेना है और यहाँ से इसको ओपन कर लेना है। इसके भी आप ऐप इन्फो में आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको इसकी ऐप परमिशंस होती हैं, सभी परमिशंस जो है इसकी यहाँ भी अनेबल कर देनी है आपको। देखेंगे सभी परमिशंस को आपको ने अनेबल कर दिया है। देन उसके बाद जो है यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब आपको अपने पावर बटन दबाना है। पावर बटन दबाने के बाद आपको अपने मोबाइल को ऑन, अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर लेना है या ऑफ कर लेना है। जैसे ही आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस ये कुछ टिप्स थी, इनको फॉलो करिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बस आज की वीडियो में इतना ही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.